वी नर्चर विद केर, डेवलपिंग देविजिन अन देटर्मिनेशन, वी शेप देविजिर अफ दे नेशन, वी आर ग्रेट मेन इंटरनाशनल स्कूल कहने को तो ये मर्द है, लेकिन मर्दानगी भी दिखा रहा है तो एक लाचार औरत को, और तमाशबीन खड़े हुए हैं ये सबी लोग उस बेचारी महिला को इतनी बुरी तरह से पीटा जा रहा है कि देख कर रूह काप जाए, कलेजा मू को आ जाए जब उसकी बेटी बचाने पहुँची तो उसे भी बुरी तरह से पीटा गया, जैसे इंसानियत कहीं मर गई हो ये मामला टीकमगड जिले के खरगापुर थाना च्छेतर के गुनागाओं का है, जहां जमीनी बिवाद को लेकर दो पक्षों में बिवाद हो गया था जो इतना बढ़ा कि एक बख्ष की महिला पर पोरोश और अन्य महिलाएं दूट पड़े महिला रेखा रैकबार को बाल पकड़ कर बेरहमी से लाटी लाथ गुसों से जम कर पीटा गया वो चीखती रही, जिलाती रही, गरहाती रही लेकिन उसे किसी ने नहीं बख्षा उसकी बेटी शिवानी बचाने पहुँची तो उसे भी बूरी तरह पीटा गया ये वेडियो सोशल मीडिया पर भी वाइरल हो रहा है वहीं इसके बाद खरगापुर थाने में फरियादी की शिकायत पर छे लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है टीकमगर पुलिस अधीक शक प्रिशान्थ खरे ने बताया कि दो परिवारों के बीच मार पीट का वीडियो वाइरल हुआ है जिसके आधार पर नामजद छे आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया है जल ही आरोपियों की गरफतारी की जाएगी जो एक आप एक विडियो वायल हुआ है जो कि थाना खरगापुर के घराम गुना का बताया जा रहा है। थाना भरवारी से पूरी जानका ली गई तो इसमें यह पता चला है कि इसमें आज सुबह एक जगडा हुआ है रेकवार समाज के लोग हैं, इनके परिवार के लोगों के बीच में जगड़ा हुआ था, तो इसमें एक महिला की और एक लड़की की इसमें पिटाई की गई है, इसमें परक्ण पंजीबद कर लिया गया है, छह लोग नामजद इसमें आरोपी बनाए गया है, और इसमें रेकवार हैं, इनकी मारपीट छे अरोपियों ने किया था, अर्दीन रेकवार, और दावा दीमर, अदल्पू दीमर, और स्रीमती रचना दीमर, और स्रीमती सीला दीमर, और स्रीमती सुमन दीमर, यह अच्छे लोग हैं, सभी लोगों ने इसकी जमीनी बीवात पर से पुलिस के द्वारा अवराग पंजीबाद्य कर लिया गया है। और सारे रिद्दा रोपी के तने हैं सभी। इतने रोपी हैं जो पुरे चे हैं और सभी पुलिस के ग्रिप में। क्या का दाराय लगागी है। सागर्टीब नियूस के लिए टीकमगर से सुधीर जैन की रेपोर्ट क्या कर देकिश से लिए लिए लोपेंग अूटान सुधीर कि अर्टीब सुधीर झाल कि है। अबस्भी कि है। झाल